में हो सकता है लॉन्च। जियो क्लाउड लैपटॉप को अगले साल 2024 तक लॉन्च करने की तैयारी।
नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं अमीश देवगन। रात के नौ इस समय बज चुके हैं और आप देख रहे हैं CNBC Awaaz पर टक्कर का आज का एडिशन। देश में क्रिकेट वर्ल्ड कप का खुमार भले ही खत्म हो गया है, लेकिन एक दूसरे पर चुनावी बाउंसर डालने का सिलसिला लगातार जारी है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि कांग्रेसी एक दूसरे को रन आउट करवा रहे हैं, जो बच गए हैं वो हिट विकेट हो रहे हैं। तो जवाब में प्रियंका वाड्रा का कहना है कि बीजेपी रन आउट हो चुकी है। इस बीच राहुल गांधी ने पूछा है कि भारत माता आखिर है कौन, तो बीजेपी ने इसे भारत माता का अपमान करार दे दिया है। वहीं प्रधानमंत्री मोदी ने कांग्रेस पर जोरदार वार किया है। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस और उसके साथी सनातन को खत्म करने का ऐलान कर रहे हैं। तो आज इन तमाम मुद्दों पर होगी जोरदार टक्कर CNBC Awaaz में। चुनावी पिच, कौन फ्लॉप कौन हिट। आज CNBC Awaaz के टक्कर का सोमवार एडिशन, मंडे एडिशन, इसी विषय पर व्यूअर्स।
क्रिकेट वर्ल्ड कप देखकर अगर आपका दिल भर गया हो तो जरा ये चुनावी क्रिकेट भी देख लीजिए।
कांग्रेस वालों में ऐसा झगड़ा है कि रन बनाना तो दूर, ये लोग एक दूसरे को रन आउट करने में लगे हैं। कांग्रेस सरकार के पांच साल एक दूसरे को रन आउट करने में बीत गए। जो बचे हैं वो महिलाओं और अन्य मुद्दों पर गलत बयान देकर हिट विकेट किए जा रहे हैं, हिट विकेट हुए जा रहे हैं।
मोदी जी आए थे राजस्थान, कहने लगे कि ये कांग्रेस के नेता एक दूसरे को रन आउट करने में लगते हैं। हमारे सारे कार्यकर्ता एकजुट होकर मजबूत बनके रणभूमि में उतरे हुए हैं। इनकी स्थिति क्या है? बिखरी हुई है इनकी पार्टी। हिट विकेट तो ये है राजस्थान में भाजपा वाले।
उनकी पार्टी जो प्रदेश में यहाँ पर है वो लगातार बार बार हिट विकेट हो रही है, तो रनआउट को तो वो छोड़ दें, हम लोग दोबारा सरकार बनाएंगे।
बीजेपी का क्या स्कोर रहने वाला है इस बार पांच राज्यों में?
जो पांच राज्यों के चुनाव हो रहे हैं, इसमें राजस्थान में हम दो तिहाई मेजोरिटी के साथ आ रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी भी एक तरीके से स्वीप करेगी चुनाव को।
क्रिकेट के स्टेडियम में भी भारत माता के जय वाले नारे लगे और चुनावी सीरीज में भी भारत माता की एंट्री हो गई। बीजेपी ने राहुल गांधी पर भारत माता के अपमान का आरोप जड़ दिया है।
बहुत सुनने को मिलता है, भारत माता की जय। मगर ये भारत माता है कौन? ये है क्या? सवाल है।
तो कांग्रेस कह रही है कि भारतीय जनता पार्टी अर्ध सत्य बता रही है। लेकिन इसी बीच प्रधानमंत्री मोदी ने सनातन के बहाने कांग्रेस समेत पूरे विपक्ष पर करारा वार कर दिया।
कांग्रेस और उसके साथी सनातन को खत्म करने का ऐलान कर रहे हैं और सनातन को खत्म करने का मतलब है राजस्थान की संस्कृति को खत्म करना।
लेकिन आज सबसे बड़ा सवाल है कि पाँच राज्यों में सत्ता के सेमीफाइनल की ट्रॉफी किसके नाम होगी? आज इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस, चुनावी क्रिकेट, रन आउट या हिट विकेट।
तो कौन रन आउट है और कौन हिट विकेट, पिच रिपोर्ट कैसी है, आपको पूरी जानकारी हम देंगे सुप्रसिद्ध विश्लेषण में। पाँच राज्यों की पिच रिपोर्ट का विश्लेषण। भारतीय जनता पार्टी मजबूत पक्ष है, पीएम मोदी के तौर पर दमदार चेहरा है जो कि हर प्रदेश में बीजेपी के लिए वैल्यू ऐड करता है, पॉलिटिकल वोट ऐड करता है। कमजोरी एमपी राजस्थान में गुटबाजी की चर्चा है जो कि पार्टी को थोड़ी भारी पड़ सकती है। कांग्रेस की बात कर लेते हैं, मजबूत पक्ष भारत जोड़ो यात्रा से लाभ की उम्मीद है राहुल गांधी को। कमजोरी दिग्गज नेताओं की जबरदस्त टकराव, सचिन पायलट बनाम अशोक गहलोत टकराव की स्थिति है, भूपेश बघेल बनाम टीएस सिंहदेव टकराव की स्थिति है। यह सबसे बड़े टकराव है। अब मैं बढ़ता हूं आगे। भारतीय जनता पार्टी मजबूत पक्ष, सनातन और हिंदुत्व पर मुखर है पार्टी। कमजोरी अल्पसंख्यक वोटरों से जुड़ाव की कमी है भारतीय जनता पार्टी के अंदर, लेकिन दूसरा पक्ष इतना मजबूत है कि वो इसको कवर अप कर लेता है। बढ़ता हूं मैं आगे, कांग्रेस की स्थिति बता देते हैं। मजबूत पक्ष कांग्रेस का है। कर्नाटक और हिमाचल जीतकर हौसले जरूर बुलंद हैं, लेकिन हिमाचल के साथ ही गुजरात हुआ था, वहां पे बहुत बड़ी, बहुत बुरी और करारी हार हुई थी कांग्रेस पार्टी की, लेकिन कर्नाटक में एक बड़ी जीत भी दर्ज करी। कमजोरी राजस्थान, छत्तीसगढ़ में सत्ता विरोधी लहर का एक बड़ा खतरा है इन दोनों राज्यों के अंदर। मार्क माय वर्ड्स, इन दोनों राज्यों के अंदर सत्ता विरोधी लहर का खतरा होगा। बड़ा सवाल यह है, क्या सेमीफाइनल जीतने वाले के लिए 2024 के फाइनल की राह आसान होगी? आज ये बड़ा सवाल है। तो पिच की रिपोर्ट आपके सामने है और एक्सपर्ट्स कौन-कौन है इसमें बात करने के लिए।
आज हमारे साथ डॉक्टर अजय आलोक जुड़ रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता अनुराग भदौरिया है, लंबे अरसे बाद वापसी कर रहे हैं आर पार के स्टूडियोज में, उनका अभिनंदन है। समाजवादी पार्टी के नेता प्रवक्ता प्रोफेसर रागी है, जाने माने राजनीतिक विश्लेषक। मेरे साथ संजीव झा हैं, आम आदमी पार्टी के नेता प्रवक्ता और विधायक। आप तमाम लोगों का अभिनंदन है। शुरुआती 50-50 सेकंड आप सबसे राय ले लेता हूं मैं। मैं सबसे पहले आपको बताता हूं डॉक्टर अजय आलोक। डॉक्टर अजय आलोक, आप हिट विकेट हो रहे हैं या रन आउट हो रहे हैं? क्योंकि प्रियंका गांधी वाड्रा कह रही है कि बीजेपी वाले खुद अपनी विकेट खुद ही उखाड़ रहे हैं।
देखिए अमित भाई, मैं एक्चुअली प्रियंका राहुल जी पे अब कुछ बोलने लायक रह नहीं गया है, क्योंकि ये लोग ऐसी ऐसी बातें करते हैं कि इनको आप क्या जवाब दीजिएगा।
क्यों?
अब राहुल गांधी 10 अगस्त 2023, मेरे दोनों मित्र बैठे हुए हैं, आम आदमी पार्टी या समाजवादी पार्टी, पहले इन्हीं से सवाल पूछ लेता हूं। भाई, भारत माता असंसदीय शब्द है या नहीं? आप लोग क्या मानते हैं, हाँ या ना? भारत माता असंसदीय शब्द है? भदौरिया जी स्टूडियो में है, वैसे भी आप बोलने नहीं दीजिएगा मुझे, बस हाँ या ना में बोलिए क्योंकि समय मेरा है। भारत माता असंसदीय शब्द है?
भदौरिया जी कांग्रेस के थोड़ी हैं, भदौरिया जी क्या बोलेंगे इसके ऊपर?
बोल नहीं रहे।
ओके अनुराग भदौरिया, तीस सेकंड।
अ- मैं इनकी ओपिनियन इंडी इंडी अलायंस के हैं भाई, भारत माता संसदीय शब्द है या नहीं, हाँ या ना बोले, उसके बाद मैं आगे शुरू करूंगा।
अरे अब तो पीडीए हो गया इनका, इनका पीडीए हो गया, इनका इंडिया अलायंस से अब फिलहाल कोई लेना देना नहीं है अभी फिलहाल तो। ओके अनुराग भदौरिया,
तो नहीं, असंसदीय मानते हैं? आम आदमी पार्टी असंसदीय से मानती है?
अच्छा अच्छा मुझे
और जो व्यक्ति इसे असंसदीय मानता है इस भारतीय लोकतंत्र में, उस व्यक्ति के लिए आपके क्या विचार हैं? भारत माता is an unparliamentary language word, उस व्यक्ति के बारे में आपके क्या विचार हैं?
अनुराग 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 भदौरिया,
देखिए अब या तो मुझे फिर पचास सेकंड दे दी, नहीं या तो मुझे पचास सेकंड दे दीजिए, मैं पूरा बोलूँगा।
नहीं नहीं बस
अब ये थोड़ी है कि कोई एंकर बन जाएगा, मैं एंकर का जवाब देने लग जाऊंगा, नहीं, गलत बात। मुझे पचास सेकंड दीजिए, मैं पूरा बोलूँगा, पूरी भारत माता भी बोलूँगा, देश पे भी बोलूँगा, सब पे बोलूँगा।
ले,
मुझे पचास सेकंड मिल रहे हैं तो मैं बोलूँ। आप भाई अमीश देवगन की जगह एंकर अगर आलोक हो जाएंगे तो भाई ये तो नहीं चलेगा ना कि भाई बोलो, हम पूछ रहे हैं इसीलिए बोलो। अरे वो तुम पूछ रहे हो मतलब हम हमें पचास सेकंड दे दो, मैं पूरी बात कहूँगा। अब बोलूँ पचास सेकंड?
अरे मैं ये कह रहा हूं कि जो व्यक्ति इस, इस देश में भारत माता को असंसदीय शब्द मानता है, उसके बारे में आपके क्या विचार है?
ठीक है ठीक है, आप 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 इस विषय पर आप आप इस विषय पर नहीं बोलना चाहते, ठीक है। Okay doctor Ajay Alok, complete yourself, अपनी बात को कंप्लीट करिए ना तीस सेकंड के अंदर, then I go to Anurag Bhadauria.
तो सबसे पहले बात कि अमित हमारे लिए जननी जन्मभूमि च स्वर्गादपि गरीयसी, ये जन्मभूमि ये जन्म देवी हमारे लिए मां से भी महान है।
हमारे लिए भारत माता एक जमीन का टुकड़ा नहीं है, हमारे लिए भारत माता वो अखंड भारत है जो कभी हमें बचपन में सिखाया गया था, जिसके टुकड़े उन्नीस सौ सैंतालीस में इसी कांग्रेस पार्टी ने किए थे, हमारी भारत माँ के टुकड़े। उसके बाद भी टुकड़ों पर टुकड़े करती गई और आज भी टुकड़ों में बांटना चाहती है। जो भारत माता का अस्तित्व नहीं जानते हैं, जो भारत माता का कॉन्सेप्ट नहीं जानते हैं, वो भारत माता के बारे में कहते हैं कि भारत माता असंसदीय शब्द है। कोर्ट राहुल गांधी, अगस्त 2023, 10 अगस्त 2023। मेरे दोनों विरोधी पक्ष ये बताएंगे कि भारत माता को ये असंसदीय मानते हैं कि नहीं, और अगर कोई भारत माता को असंसदीय कहता है तो उसके बारे में इनके क्या विचार हैं। अरे ये लोग भारत माता जानेंगे कहाँ, इस बुद्धि, इस भूमि को इन्होंने अपना कभी माना ही नहीं। ये दोनों भाई बहन, दोनों भाई बहन मैं फिर कोर्ट कह रहा हूं, ना हिंदू है ना भारतीय हैं, ये अपने इस भारतीय संस्कृति से परिचित नहीं है, इसलिए जानबूझ के कभी सनातन को नष्ट करने की बात करते हैं, कभी भारत माता को असंसदीय कहते हैं, फिर कभी कहते हैं कि भारत माता क्या है। अरे जब इतना ही प्यार है जॉर्ज सोरोस से और इटली की धरती से जाइए, वहीं बस जाइए ना। भारत माता क्या है जिसको नहीं पता है उसको मैं क्या ज्ञान दूं? चौवन साल के आदमी को मैं ज्ञान दूंगा कि भारत माता क्या है? जानबूझ के भारत का अपमान करने की एक आदत बन गई है। और दोनों जरूर जवाब दीजिएगा कि भारत माता संसदीय शब्द है या नहीं।
जी जी जी, पहले पहले तहसीन पूनावाला, पहले तहसीन पूनावाला, तहसीन पूनावाला, भारत माता क्या है
हो गए मेरे।
मैं बोलूं मैं बोलूं आप बोलो।
ये पूछने की आवश्यकता क्या थी? नहीं, मैं अनुराग आपको मौका दूंगा, अनुराग आपको मौका दूंगा, पहले तहसीन पूनावाला आप।
अमित जी थैंक यू, मैं आपके शो में दोबारा से शिरकत कर रहा हूँ। मेरे भाई अजय आलोक जी जिस क्लिप का रेफरेंस दे रहे, अगर आपकी पीछे की टीम उस क्लिप को प्ले कर दे ताकि आपके दर्शक देख सके कि राहुल गांधी जी ने वो चीज सरकास्टिकली कहा था। उस क्लिप में भी कहते हैं अपेरेंटली एज पर देम, यानी सरकार के हिसाब से भारत माता एक अनपार्लियामेंट्री शब्द है। वो सरकास्टिकली कहते हैं क्योंकि जब उन्होंने भारत माता का रेफरेंस पार्लियामेंट में किया उसको एक्सपंज किया गया। जिस चीज को सरकास्टिकली कह रहे हैं, आपके इतने इंपॉर्टेंट शो पे बीजेपी के प्रवक्ता अमित जी मेरा चांस है, अमित जी मेरा
उन्होंने एक्सपंज इसलिए किया गया तहसीन क्योंकि उन्होंने कहा था भारत माता का मर्डर
Doctor
चांस है,
किया जा रहा है।
Ajay Alok,
अमित जी मेरा चांस
गलत नहीं, गलत नहीं, गलत बात आप बोल रहे हैं।
doctor, okay, doctor Ajay Alok, doctor Ajay Alok, Tehseen Poonawalla अपनी बात रख ले तीस सेकंड, फिर आप रखिएगा, मैं आपको आपको काउंटर करने का मौका दूंगा, ये आपका और तहसीन पूनावाला का विषय है। तहसीन पूनावाला,
जी जी जिस चीज को वो सरकास्टिकली कह रहे हैं उस चीज को आप यहाँ मेन स्ट्रीम कर रहे हो। अब पहली बात। दूसरी बात, मैं अमित जी बड़े विनम्रता से पूछ रहा हूँ, भारत माता ऑफ कोर्स ये जमीन है, ये पाक जमीन है, ये हमारे पहाड़ है, हमारी नदियां है, लेकिन भारत माता सबसे ज्यादा क्या है? भारत माता के बच्चे कौन है? अमित जी आप भारत माता के बच्चे, मैं हूँ। वो रेसलर महिला है, भारत माता के बच्चे हैं जिनको बृजभूषण शरण सिंह ने प्रोटीन के लिए गंदी जगह से अभद्र तरीके से हाथ लगाया। इसे आप और मैं नहीं, दिल्ली पुलिस कह रहे वो आज भी, वो आदमी आज भी बाहर है। भारत माता के बच्चे वो पीड़ित लड़के हैं जिनको राम रहीम ने रेप किया और वो आज आठवीं बार बाहर आया है पेरोल पे एक महीने के लिए अपना बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए। अमित जी भारत माता के बच्चे मणिपुर में वो बच्चे हैं जो आज इतने पीड़ित है और आज मणिपुर में पहली बार इतिहास में सेल्फ रूल डिक्लेयर हुआ।
तो राहुल जी क्यों पूछ पूछ रहे थे कि भारत माता कौन है?
अमित जी एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, भारत माता वो वो
मैं ये सवाल पूछ रहा हूं कि राहुल बात, राहुल गांधी को अगर सर, पॉलिटिकल बयान ही देना था और सरकास्टिकल बयान देना था, उनको तंज कसना था, तो भारत माता को लेकर ही तंज कसना था। तंज तो किसी और विषय को लेकर भी कसा जा सकता था।
नहीं, वो तंज नहीं कस रहे, बिल्कुल बिल्कुल वो तंज नहीं कस रहे अमीश, बिल्कुल बहुत बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा।
और क्यों सिर्फ भारत माता पर एक तंज क्यों? सवाल यह भी आएगा ना दूसरी तरफ से। राहुल जी इससे बच सकते थे, इसे अवॉइड कर सकते थे।
नहीं बचना चाहिए, नहीं बचना चाहिए,
भारत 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 माता एक सेंसिटिव इशू है हर एक हिंदुस्तानी के लिए।
हम्म, बिल्कुल है सेंसिटिव इश्यू और उसे नहीं बचना चाहिए। सेंसिटिव इश्यू से बिल्कुल उसको आंख में आंख लगा के उसके बारे में बात करना चाहिए। भारत माता कौन है, ये बात पंडित जवाहरलाल नेहरू इस देश के पहले प्रधान ने इस बात को कहे थे। भारत माता के बच्चे कौन है जिनको इंसाफ दिलाना हमारा कर्तव्य, अमीश जी आपका, मेरा, अजय जी का, सरकार का, विपक्ष का। अगर वो सवाल को हम काउंटर नहीं करेंगे, उसको हम फेस नहीं करेंगे, क्या उन महिलाओं को इंसाफ नहीं मिलना चाहिए जिनको बृजभूषण शरण सिंह जी ने अजय अमित जी प्लीज दस सेकंड और चाहता हूं मैं, दस सेकंड और चाहता हूं, अपनी बात समाप्त करता हूं।
ठीक है, जवाब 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 जवाब। ठीक है, ठीक ठीक है, दस सेकंड बोलिए आप, बोलिए दस सेकंड।
दस सेकंड, दस सेकंड ही अजय भाई, सिर्फ और दस सेकंड लूंगा, फिर कुछ नहीं। अगर इस देश में एक बड़ा वर्ग है, मैं जानता हूं साठ साल कांग्रेस ने इस देश में शासन किया, एक बड़ा वर्ग है, एक ओबीसी वर्ग, जिनको आज तक इस फ्रूट्स ऑफ डेवलपमेंट का हिस्सा नहीं मिला, और अगर उनके लिए आज अपनी गलती रियलाइज करते, देर आए दुरुस्त है, सारी पॉलिटिकल पार्टीज कह रहे हैं उनको इंसाफ मिलना चाहिए, इसमें गलत क्या है? अगर हमारी ओबीसी भाई बहन को वही हक मिले जो अमीश और अजय जी को मिले, उसमें गलत क्या है?
ठीक है, जवाब जवाब ले लेते जवाब ले लेते हैं।
क्या वो भारत माता के बच्चे नहीं है?
Doctor Ajay Alok, okay okay, doctor Ajay Alok reply, doctor Ajay Alok reply.
इसमें भारत माता की इंसल्ट कैसी हुई?
सबसे सबसे पहली बात, सबसे पहली बात कि
वो कह रहे हैं वो जस्टिस की बात कर रहे थे, इंसाफ की बात कर रहे थे। फिर मैं हिट विकेट और रन आउट पे आऊंगा।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, ये होता है हिट विकेट होना। अब मैं बताता हूं कैसे। पहले तो तहसीन भाई ने गलत बोला कि उन्होंने सरकाजम में बोला कि भारत माता अनपार्लियामेंट्री है, एकदम सरकाजम में नहीं बोला। उन्होंने संसद में बोला था कि भारत माता का मर्डर किया जा रहा है मणिपुर में। इस देश में जितने राज्य हैं, क्या सब राज्य भारत माता हो गए कि भारत एक राष्ट्र है? जो व्यक्ति इस राष्ट्र को राष्ट्र ही नहीं माने, कहे it's not it's not a nation, it's a union of states, ये हमारे संविधान में लिखा हुआ है, कोट करते ही वो भारत को राष्ट्र मानते ही नहीं है, उनको फीलिंग ही नहीं है भारत को मानने, राष्ट्र मानने की। इसलिए उन्होंने कहा कि भारत माता एक अनपार्लियामेंट्री शब्द है। पहली बात तहसीन भाई, एकदम चेक योर फैक्ट्स, मैं गलत नहीं बोलता हूं, आपको भी पता है, और मैं कोट कर रहा हूं, वो बयान फिर से आप सुन लीजिएगा उसको।
ने उन्होंने कहा, उन्होंने सरकास्टिकली कहा, अमीश, अमीश भाई उसको प्ले कर दे, अमीश भाई उसको प्ले कर दे।
दूसरी बात, दूसरी बात, भारत माता के, एक मिनट, हम सब भारत, एक मिनट बीच में आप मत बोलिए, हम सब भारत माता की सपूत हैं या कपूत हैं, चाहे हम जो भी हों, हम सब भारत माता की औलाद हैं।
नहीं नहीं, मैं बिल्कुल, मैं क्या बोल रहा हूँ, अमीश जी इसको प्ले कर दे।
मैं, मैं मानता हूं इस चीज को कि जिस देश के जितने 140 करोड़ हैं भारत माता की औलाद हैं। कोई भले अपने आप को भारत माता की औलाद नहीं माने, भारत माता की जय बोलने में उसको दिक्कत हो, मैं मानता हूं कि 140 करोड़ भारतीय इस भारत माता की औलाद हैं। अगर हम हमारे पे किस कोई पे जुल्म होता है तो क्या हम बोलेंगे भारत माता कौन है, कि उस जुल्म का हम समाधान निकालेंगे? आज एक टनल में अगर हमारे मजदूर फंसे हुए हैं तो सरकार समाधान नहीं निकाल रही है, वो भारत माता के बेटे बेटे नहीं है। मणिपुर में जो हुआ उसके लिए भारत सरकार संविधान समाधान नहीं निकाल रही है, क्या उसको हम भारत माता का अंग नहीं मानते, उसके बच्चे नहीं मानते हैं? ये कौन सा लॉजिक हुआ कि इस बात को लेकर आप कहेंगे कि भारत माता क्या है? भारत माता की जय तो बहुत दूर, जो भारत माता को भारत माता मानता ही नहीं हो, जिसको राष्ट्र का कॉन्सेप्ट ही नहीं हो, जो इस देश को देश मानता ही नहीं, उस देश को अपनी बपौती मानता हो, उसको कहां से भारत माता की जय और भारत माता आएगा, और उसको डिफेंड करने के लिए आप लोग बैठ जाते हैं। मुझे तो यह आश्चर्य लगता है कि जिस व्यक्ति के पास
लेकिन लेकिन जी जी जी
एक सेकंड अमित जी,
कुछ नहीं है और भारत माता की तुलना करते करते जातीय जनगणना आ जाती है।
ठीक ठीक है, चालीस सेकेंड। तहसीन पूनावाला, तहसीन पूनावाला, क्या आप क्या आपको लग क्या आपको लगता है, फिर मैं फिर मैं मैं फिर मैं मैं आ, आ, समाजवादी पार्टी और आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता का रुख करूंगा, लेकिन Tehseen, the point is this, जब प्रधानमंत्री मोदी रन आउट की बात करते हैं और हिट विकेट की बात करते हैं, भारत माता पर बयान के हिट विकेट टाइप का बयान नहीं है, उसकी कोई
कहां से भैया जातीय जनगणना और भारत माता में कहां से, कहां से सिमिलैरिटी है?
नहीं है,
आवश्यकता नहीं थी, कोई समय नहीं था, फिर भी दे दिया यह बयान। हो सकता है मन में भी कुछ उनके ना हो, लेकिन क्या आपको लगता नहीं है कि इन सब बयानों से नुकसान होता है पार्टी का, फायदा तो नहीं होता?
नहीं अमित जी, नहीं अमित जी, मैं बड़े जिम्मेदारी से कह रहा हूं, एक शहीद के बेटे और शहीद के पोते को ये देश, देश नहीं मानता, ये कहना गलत है, लेकिन वो किस कॉन्टेक्स्ट में कह रहे थे, कॉन्टेक्स्ट बहुत जरूरी है अमीश जी। वो इस कॉन्टेक्स्ट में कह रहे थे कि जब तक हमारे ओबीसी फेलो सिटीजन्स को, हमारे भारतीयों को इंसाफ नहीं मिलेगा, तब तक हम इस देश के जो फ्रूट्स ऑफ डेवलपमेंट है, हम चार ट्रिलियन इकोनॉमी बन रहे, वो अगर डेवलपमेंट उन तक नहीं पहुंचेगा तो इसका मतलब क्या है? तो भारत माता एक माँ अपना प्यार, अपना सब कुछ बराबर बांटती है सब बच्चों में, और वही हमें, वही हमें करना है। मणिपुर की बात हुई, मैं बहुत कम में बोल रहा हूँ। यहाँ मुख्यमंत्री ने आपके कलीग को कहा, मणिपुर के मुख्यमंत्री ने, हमने इंटरनेट इसलिए बंद किया क्योंकि दो महिलाएं नहीं, सौ महिलाएं नंग परेड की गई। ये इंसाफ की बात करना है, भारत माता के खिलाफ है या भारत माता है?
नहीं, देखिए, मणिपुर मणिपुर पार्लियामेंट में डिस्कस हो गया, मणिपुर में हमने पचहत्तर पचहत्तर अस्सी दिनों के अंदर हमने पूरी डिस्कशन कर ली, गृह मंत्री अमित शाह ने डिटेल्ड रिपोर्ट दे दी।
मैं, मैं, मैं पूछ रहा हूँ। नहीं नहीं अमित जी, तो पार्लियामेंट की बात उन्होंने निकाली ना, मैंने नहीं निकाला, मैंने नहीं निकाला ना।
लेकिन देख, अब मुझे समझ में नहीं आ रहा मणि, मणिपुर के विषय को लेकर राहुल गांधी को भारत माता पर सवाल क्या पूछ रहे थे राहुल गांधी जी को, पॉइंट ये है।
अमीश भाई मेरा चांस है, अमीश भाई मेरा चांस है, मैं हर विषय को बोल रहा हूं, मैं हर, अरे अमित जी,
Okay okay doctor Ajay Alok, दस सेकंड, दस पंद्रह सेकंड रिबटल, पंद्रह सेकंड रिबटल,
मैं हर, अमित जी मेरी बात समाप्त नहीं हुई, मैं हाँ, बस बस सब नहीं, मेरी बात समाप्ति नहीं
मुझे सिर्फ दस सेकंड, मुझे सिर्फ दस सेकंड।
एक
हुई, मेरी बात समाप्ति
मैं
सेकंड, एक सेकंड
नहीं हुई,
मेन, मैं मेन
मेरा बाकी मेहमान भी है।
नहीं समाप्ति नहीं हुई, समाप्ति
मकसद, मैं मेन मकसद,
Tehseen Poonawalla, allow me, allow me,
नहीं हुई, मैं समाप्ति नहीं हुई,
मैं, मैं,
fifteen second, fifteen second doctor Ajay Alok, पंद्रह सेकंड, शार्प रिप्लाई.
मैं दस सेकंड में समाप्त कर दूंगा, दस सेकंड, दस, मैं दस
Doctor Ajay Alok,
मैं मेन, मैं मेन मकसद बताता हूं कि इस, इस मैं मेन मकसद बताता हूं कि क्या जरूरत थी ये बात बोलने की कि भारत
सेकंड में अपनी बात सम-,
क्या मेन मकसद है आपकी राय में?
माता क्या है। इसका मेन मकसद था एक वर्ग एक वर्ग विशेष को तेलंगाना राजस्थान में इन्फ्लुएंस करने का, जो भारत माता की जय बोलने पे कहता है कि हमारे गर्दन पे चाकू रख दो तब भी भारत माता की जय नहीं बोलेंगे, उसके लिए कह दिया भारत माता है क्या?
कौन सा वर्ग? हाँ,
अरे सिंपल तुष्टिकरण की राजनीति, मुसलमानों का पूरा वोट चाहिए और मुसलमान इससे खुश हो जाएगा कि भारत माता क्या है।
कौन वर्ग?
यह है मानसिकता, ये घटिया तुष्ट मानसिकता जो अपने राष्ट्र को राष्ट्र नहीं मानता है।
अमित जी मैं इससे ऑब्जेक्शन लेता हूं।
ओके, तहसीन तहसीन
अमित जी मैं इससे,
सच्चाई तो यही है, ये बोलने में डर
तहसीन तहसीन
अमित जी,
लगता है।
तहसीन तहसीन पूनावाला,
अमित जी मैं
चाहे ओवैसी हो,
fifteen second, fifteen
आपके,
चाहे शफीकुर रहमान Bhatt हो, लाइन से सब, चाहे शशि थरूर हो, सबकी वही आइडियोलॉजी है।
second, Tehseen Poonawalla, Tehseen Poonawalla पंद्रह second, then then Anurag Bhadauria.
Amit जी मैं नास्तिक हूं, लेकिन मैं इस बात पे बहुत आपत्ति लेता हूं कि मुसलमान खुश हो जाएगा भारत माता की जय नहीं बोलने से। अमित जी क्या आप इस बात को मानते हैं? ये कौन सा लॉजिक भाजपा लेते हैं? तो हिंदू मुसलमान क्यों कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं हिंदू मुसलमान?
पार्लियामेंट में बोला है शफीकुर रहमान भट्ट ने,
ये क्या, मैं
Doctor Ajay
Asaduddin ओवैसी
please Ajay भाई, अजय,
Alok, wait,
ने, शशि थरूर ने, सबका नाम गिनवा रहा हूं
अजय भाई, अजय भाई, अजय भाई मेरा चांस है,
Ajay Alok ji, wait wait wait,
मैं।
हर बार मेरे चांस के पीछे आप बोल रहे हैं, अमित जी बोल रहे हैं।
तीस सेकंड सुनिए ना पूनावाला जी को, वो बीच में नहीं बोले।
प्लीज प्लीज आप हर बात सुनिए, हर एक मुसलमान दिन में पांच बार जो नमाज पढ़ता है वो इस पाक धरती पे सजदा करता है, इस धरती में उसको अल्लाह दिखता है।
पूनावाला जी तीस सेकंड।
ये कौन सा लॉजिक हो कि मुसलमान खुश हो जाएंगे? अगर कोई व्यक्ति कहता है, चाहे वो किसी भी दल का हो, कि हम इसको नहीं मानते, उसका व्यक्तिगत राय, वो पूरे कौम पर आप क्यों डाल रहे हो अजय भाई?
एक सवाल,
ये कौन सी बात हुई? एक एक सेकंड, मेरी बात समाप्त होने दीजिए।
एक सवाल, एक सवाल, सिर्फ एक सवाल।
दूसरी बात, मैं आपसे, मैं फिर भी, मैं, मैं सुनिए अजय भाई, मैं अब, अब अभी इसका दूध का दूध पानी का पानी कर देते। मैं बिल्कुल मानता हूं कि भारत हम सबकी माता है। मैं इसमें अगर कोई नेता ने कहा है मैं उसको क्रिटिसाइज करने को तैयार हूं। क्या आप वर्तमान प्रधानमंत्री, गृह मंत्री और चीफ मिनिस्टर हरियाणा को क्रिटिसाइज करने को तैयार है कि उन्होंने राम रहीम को दोबारा से पेरोल या परोल कोर्ट ने सरकार देती है, आप क्रिटिसाइज करने को तैयार हो? चलो मेरे में गट्स है, मैं क्रिटिसाइज करता हूं। अगर किसने कहा भारत अपनी माता नहीं, वो गलत है, आप कर सकते हो क्रिटिसाइज? क्या जिनका रेप किया वो भारत के बच्चे नहीं थे? अब मैं आपसे पूछता हूं, ये फर्क है अजय भाई, ये फर्क है। मैं जो सही है सही कहता हूं, आप नहीं कर
सबसे
ठीक है, you made your point, you
पाओगे।
पहले तो ठीक है,
दीजिए
made your point.
आपने बोल लिया,
प्रधानमंत्री को क्रिटिसाइज
Okay Tehseen, you made your point. Okay doctor Ajay Alok 15 second, then I I मैं मैं सीधा जा रहा हूं।
आप आपने बोल लिया।
आ, आ, मेरे साथ अनुराग भदौरिया भी हैं और समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता भी हैं। Sharp reply doctor Ajay Alok.
Parole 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 देना या ना देना ये न्यायालय तय करता है, सरकारें नहीं तय करती हैं।
नहीं सर, नहीं सर, सरकार करती है।
सरकार या तो अपोज करती है या, या शांत रहती है। पहली बात। एक मिनट, एक मिनट सुन लीजिए।
नहीं सर, कोर्ट कर, नहीं सर, ये
अब मैं आपसे एक
शांत शांत पूनावाला
गलत है, अमित
सवाल साफ साफ पूछता हूं,
जी शांत।
जी फैक्ट चेक कर दीजिए।
तहसीन पूनावाला साफ बोलिएगा, साफ बोलिएगा, इस्लाम बड़ा या भारत?
नहीं सर, वो गलत है। नहीं सर, गलत है, आप गलत मत बोलिए अमित जी के शो पे, ये स्टेट गवर्नमेंट डिसाइड करती है।
इस्लाम बड़ा या भारत?
सॉरी सर।
अभी मैंने ये सवाल पूछा था आपके साथ पिछले डिबेट में, और आपके साथ बैठे हुए बाकी मुसलमान लोग इस पे भाग गए थे।
क्या क्या बढ़ाया, क्या क्या बढ़ाया, क्या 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 पढ़ा?
मैं आज साफ पूछता हूं, इस्लाम बड़ा, धर्म बड़ा या राष्ट्र? मैं भारतीय हूं, लेकिन पहले मैं भारतीय हूं तब हिंदू हूं।
ये मेरे हाथ में भारत है, ये मेरे हाथ में भारत है, मेरे खून में भारत है।
आप बोलिए कि पहले भारतीय तब मुस्लिम है।
आपको, आप कौन होते सर्टिफिकेट देने वाले? मैंने भारत है, मैं इस देश के लिए, मेरे, मैं, मैं अपने इस देश के लिए आप, मैं इस देश के लिए अपना सर कटवा दूंगा।
खून में नहीं, धर्म बड़ा या राष्ट्र? धर्म बड़ा या राष्ट्र?
आप कौन होते मेरा क्रिटिसिज्म?
धर्म बड़ा या राष्ट्र? एक लाइन की बात है, एक लाइन की बात है, धर्म बड़ा या राष्ट्र?
देश बड़ा, देश बड़ा, देश सबसे बड़ा, देश सबसे बड़ा, देश सबसे बड़ा। ये मेरा, ये, ये मेरा, ये मेरा गीता है, ये मेरी कुरान।
ठीक है, और आपके साथ बैठे हुए मुसलमानों से जरा तस्दीक करवा लीजिए इसकी, धर्म बड़ा या राष्ट्र?
कौन मुसलमान कह रहा है?
नहीं, देश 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 बड़ा, देश बड़ा, देश बड़ा।
कौन मुसलमान? कौन कह रहा है?
मैं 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 अनुराग मैं अनुराग भदौरिया के पास जाता हूं।
ये मेरा गीता, ये मेरी कुरान, ये कीर्ति डिबेट है।
अनुराग भदौरिया, यहाँ पे चुनावी चुनावी पिच की बात हो रही है, हिट विकेट और रनआउट की बात हो रही है।
ये मेरी गीता है, मेरी किताब, ये मेरे लिए, अनुराग भाई के लिए, सबके लिए है।
मैं आपसे यह जानना चाह रहा हूं कि आप तो प्लेइंग इलेवन में ही नहीं रहे, आपको तो प्लेइंग इलेवन से ही बाहर कर दिया। आपकी कहानी तो बिल्कुल अलग है।
देखिए देखिए देखिए, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता खुद ही हिट विकेट हो जा रहे हैं, एक एक शब्द में हिट विकेट हो रहे हैं। पूछ रहे हैं धर्म बड़ा या राष्ट्र, पाक, फिर चले जा रहे हैं सनातन पे, फिर धर्म की राजनीति करने चले जा रहे हैं। अरे भैया, आपको राजस्थान की जनता आपसे पूछ रही है क्या, मेरी बात सुनिए, फिर मैं आपके बीच में नहीं
क्योंकि सनातन को नष्ट करोगे ना तो ऐसी बातें करेंगे। सनातन को नष्ट करने की
डॉक्टर
बोला, एक मिनट
बात कीजिएगा ना तो यही बात
अजय आलोक आपके
रुक जाओ,
होगी।
बीच में नहीं बोले। डॉक्टर अजय आलोक,
ए, ए, सुनो ना, एक मिनट रुक जाओ।
शफीकुर रहमान भट्ट को समझाइए।
डॉक्टर अजय आलोक बीच आप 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 अपनी टर्न का वेट करिए ना।
अरे भाई, मैं बीच में नहीं बोला, अब हो गया, अब हो गया। मैं जनता की, मैं, मैं भारत माता के बच्चों, हाँ हाँ, मैं भारत माता के बच्चों की बात कर रहा हूं।
ओके, अनुराग भदौरिया के पचास सेकंड है।
आप शायद नहीं समझेंगे क्योंकि आपको उससे लेना देना नहीं है ना। आपको बच्चों से ना भारत माता के बच्चों से लेना देना है, ना प्रभु राम के बच्चों से लेना देना है। आपको राजनीति करनी है तो आप राजनीति करने में हिट विकेट हो रहे हो ना। आपको मुद्दा उठाना चाहिए था जाके राजस्थान में या जहां भी जा रहे वोट मांगने। आप मांगते हो वोट महंगाई पे? नहीं मांगते आप। अब मांगते हो बेरोजगारी पे? नहीं मांगते आप। आप सरकार के खिलाफ हल्ला बोलिए ना कि महिलाओं पर अत्याचार राजस्थान में हुआ, मांगते हो वोट उस पर? नहीं मांगते हो आप। आप जाके किसानों पर वोट मांगते हो? नहीं मांगते आप। आप किस पे वोट जाके मांगते हो वहां पे? किस पे वोट मांग रहे हो आप? धर्म के पीछे जाके खेलने की कोशिश करते हो। आप सोचते हो शायद यही मुद्दा है जिससे हमें वोट मिल सकता है, शायद इसी में डिवाइड एंड रूल करें, इसमें नफरत की बात फैलाएं, फिर उसमें कहां कहां से खोज खोज के ला रहे हो। अरे भैया, आप हमारे बच्चों के, जो भारत माता के बच्चे हैं, जो इंतजार करते हैं कि सरकार मुंह खोलेगी तो कुछ हमारे लिए बोलेगी, उसका मुंह खुलेगा तो शायद मेरे फायदे की कोई बात होगी, लेकिन आप किस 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 चीज की बातें कर रहे हो? तो hit wicket, bowled, catch out, run out और सारे जितने भी होते हैं ना, दौड़ दौड़ के जो रन बनाने की कोशिश कर रहे हैं, आउट आप ही हो रहे हो, कोई नहीं हो रहा है। क्योंकि सारा बच्चे जो हिंदुस्तान के बच्चे हैं या राजस्थान के बच्चे हैं या मध्य प्रदेश के बच्चे देखते रहे कि कभी तो आप उनके भले की बात करोगे, कभी तो आप उन्नति की बात करोगे, कभी तो आप मेडिकल फैसिलिटी पे बात करोगे, कभी तो आप किसानों के लिए बात करोगे, कभी तो उनकी बिजली उनको 24 घंटे मिल जाए इस पे बात करोगे, कभी तो आप बात कर, बात करोगे कि हॉस्पिटल में हमारी दवाइयां कैसे मिल जाए, हॉस्पिटल में बेड कैसे मिल जाए, डेंगू से लोगों की मौतें हो रही है कैसे रुक जाए, इस पे कभी तो बात करोगे, शिक्षा पे बात करोगे।
ठीक है, ठीक है, okay, you made your point. Anurag, Anurag नफरत फैला रहे हैं, ठीक है, जी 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 जी, एक सेकेंड, एक सेकेंड, बीजेपी नफरत फैला रही है ये आपने बोला और आप
आप मुद्दों पे बात नहीं करते, आप मुद्दों से ध्यान भटकाने की बात करो, इसलिए आप हिट विकेट हो रहे हो, रन
अमीश
विषय की बात नहीं कर रहे।
आउट हो रहे हैं, कैच आउट हो रहे हैं, बोल्ड हो रहे हो।
अमीश
Anurag ji, you made your point. Anurag ji निवेदन स्वीकार करें।
अमीश
ओके, डॉक्टर अजय आलोक।
अमीश, मेरे तरफ से एक छोटा सा सवाल है, महंगाई पे इन्होंने बात की थी। डब्ल्यूपीआई क्या होता है भाई, और आज का आंकड़ा क्या है इस महीने का? डब्ल्यूपीआई क्या होता है और आंकड़ा क्या है देश?
नहीं, ये बता दीजिए, मैं चलिए इसी में बहस हो जाए, सुनिए, इसी बहस हो जाए, सुन लीजिए मेरी बात। आपसे पूछता हूं, जब एक गरीब आदमी अपने घर से झोला लेके निकलता है, सुन लीजिए मेरी बात, मेरी बात सुनिए, आप प्राइस इंडेक्स पूछ लो, अरे मेरी बात सुनो, मुझे बोलने दो, आपने पूछ लिया, बोलने दोगे ना मुझे, आप बोलने दो ना मुझे, आप मुझे बोलने दो।
डब्ल्यूपीआई क्या होता है, फुल फॉर्म बताइए ना। अरे डब्ल्यूपीआई क्या होता है अमीश, पूछिए ना यार, क्या पता नहीं। नेगेटिव में है, नेगेटिव में है, क्या होता है डब्ल्यूपीआई?
सवाल पूछने के बाद बोलने दिया जाता है, आंसर सुनने का मादा रखिए, क्योंकि आपको पता है जवाब करारा मिलेगा, इसलिए अब, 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 अब कर रहे हो। अरे सुन तो लो जवाब। आपसे पूछता हूं, जब गरीब परिवार के लोग जब झोला लेके सब्जी लेने निकलते हैं ना, आटा चावल दाल लेने निकलते हैं ना, तो प्राइस इंडेक्स नहीं पूछते वो कि प्राइस इंडेक्स क्या चल रहा है या महंगाई की दर क्या है।
डब्ल्यूपीआई क्या होता है? हाँ वही गरीब परिवार, इन्फ्लेशन पे ही पूछ रहा हूं भाई, इन्फ्लेशन पे ही पूछ रहा हूं। डब्ल्यूपीआई क्या होता है?
उन्हें पता है कि जब हम चावल खरीदेंगे, आटा खरीदेंगे, दाल खरीदेंगे तो हमें डेढ़ सौ रुपए देना पड़ेगा दाल खरीदने के लिए।
अरे वही पूछ रहा हूं, क्या है महंगाई?
ये आपके जैसे लोग हैं। आज महंगाई की दर क्या बताइए आप, बेरोजगारी दर क्या बताइए आप, राजस्थान में बेरोजगारी दर क्या जरा बताइए आप, राजस्थान में चुनाव लड़ रहे हैं, क्या दर है बेरोजगारी दर राजस्थान में
अरे भाई डब्ल्यूपीआई क्या है इसका? अमीश बताइए इनको भाई, अमीश इनको मदद कीजिए, डब्ल्यूपीआई नहीं पता है, महंगाई की बात कर रहे हैं,
अच्छा अनुराग, अनुराग,
बताइए, क्या दर
सबसे न्यूनतम स्तर
अनुराग और
है राजस्थान में
पे नेगेटिव में है।
अनुराग और डॉक्टर अजय आलोक, देखिए मैं आप दोनों का ऑडियो अब ऑफ कर रहा हूं क्योंकि आवाज नहीं मेरे पास आ रही।
बेरोजगारी दर, महंगाई दर क्या है राजस्थान में, देश में महंगाई दर क्या है बताइए आप, आपको मालूम ही नहीं है।
आप देखिए, उन्होंने डब्ल्यूपीआई की बात करी, डब्ल्यूपीआई का अर्थ होता है होलसेल प्राइस इंडेक्स, उसकी बात करी, लेकिन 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 आपने बोला एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, अनुराग शांत रहिए।
मैंने कहा ना, सुन लीजिए, अरे आप उनकी पिच पे मत, आप आ, आप उनकी तरफ से बैटिंग मत कीजिए प्रभु, आप उनकी तरफ से बैटिंग मत कीजिए, मुझे बोलने दीजिए, मुझे बोलने दीजिए, मैं बोलने दीजिए मुझे, नहीं गलत
आपने बोला भारतीय जनता पार्टी वाले नफरत की बात करते हैं। एक सेकंड, एक सेकंड, अनुराग शांत रहिए आप, अनुराग मेरा निवेदन मानिए, शांत रहिए, अनुराग शांत हो जाइए अब आप।
आपने बोला बीजेपी वाले, बीजेपी, आप पहले अपना इनका ऑडियो ऑफ कर दीजिए अब थोड़ी देर के लिए, लगातार मत बोलिए। अनुराग जी सुन लीजिए, आपने बड़ी महत्वपूर्ण बात बोली। आपने बोला देखिए बीजेपी वाले नफरत की बात करते हैं, अभी दीपावली गई है, मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं और दिल से पूछना चाहता हूं ये सवाल आपसे, पूरे व्यूअर्स के लिए सवाल पूछना चाहता हूं आपसे। अनुराग भाई, लक्ष्मी माँ का पूजन किया था आपने घर पे? अपने माता लक्ष्मी का पूजन किया था?
अरे भैया आपने किया था, मैं आपसे पूछता हूं, आपने किया था? आपने नहीं किया होगा लेकिन हमने किया था।
बिल्कुल किया था, बिल्कुल किया था।
मुझे भी जब आप पूछ रहे हो तो मुझे विश्वास हो रहा है कि जब आप पूछ रहे हो तो इसके मतलब आप में, आपके मन में खोट है, क्योंकि अगर कोई ये पूछे दिवाली पे कि आपने लक्ष्मी पूजन किया था, इसके मतलब उसके मन में खोट है।
नहीं, मेरे मन में क्यों खोट होगा सर? मैंने तो सवाल ही पूछा, आपने माता लक्ष्मी का पूजन किया था? आपने बोला हाँ किया था, मैंने बोला बहुत अच्छी बात है, मैंने भी किया था, हम सबने किया था।
नहीं आप पूछो तो आप पूछ ही क्यों रहे हो? आप कहोगे अपने माँ का सम्मान किया था।
आप सुनिए ना, अब आगे सुनिए, अब आगे सुनिए।
<laughs> हाँ, सवाल, हाँ हाँ
ये आपने फिर आपने अपने नेता को जानकारी नहीं दी स्वामी प्रसाद मौर्य को कि माता लक्ष्मी कौन है? उन्होंने क्यों बयान दिया कि माता लक्ष्मी इतने हाथों के साथ पैदा हो जाती है, कैसे पैदा हो जाती है, ये क्यों नहीं बताया आप?
आप बोलूं, जवाब दूं, जवाब दूं, ठीक ठीक, अब जवाब दूंगा।
नफरत कौन फैला रहा है, स्वामी प्रसाद मौर्य या भारतीय जनता पार्टी?
अच्छा जवाब दूं, जवाब दूं, जवाब दूं, जवाब दूं, तो जवाब तो देने दीजिए।
स्वामी प्रसाद मौर्य आपके महासचिव हैं, जवाब देना पड़ेगा, जवाब
अब हाँ ठीक, तो जवाब देना हूं ना, जवाब देना हूं, सुन लीजिए।
आप दीजिए। हाँ बताइए,
मैंने बोला, हाँ सुनिएगा, टोकिएगा नहीं प्लीज यार। आप चूंकि तो, तो, आ, जैसे मैं बोलना शुरू करता बैट बॉल लेके आप बीजेपी के पिच पे जाके खड़े हो जाते हैं, तो मुझे बोलने दीजिएगा जरा, मेरी तरफ भी बैटिंग कर लीजिए क्योंकि मैं भी आपके साथ हूं।
आप आपसे सवाल जो पूछा उसकी बात करिए जी।
आज मैं कह रहा हूं, देखिए मैंने आपको साफ बोला, इस तरह का कोई भी वक्तव्य जो देता है हम उसके साथ नहीं हैं। दूसरी बात, वो लक्ष्मी माँ बेटी हमारी नहीं है, 112 डायल में जो काम करती हैं, दिवाली के दिन हमारी माँ रूपी लक्ष्मी बेटियां बाहर बैठी रही और इंतजार करती रही कि हमारा 6000 रुपए सैलरी बढ़ेगी, लेकिन सरकार ने नहीं बढ़ाया।
तो पार्टी में क्यों है वो? वो पार्टी में क्यों है फिर? वो पार्टी में क्यों है? वो पार्टी में क्यों है फिर? जो वक्तव्य दे रहा है उसके साथ हम सहमत नहीं है, लेकिन वो पार्टी में भी है, पार्टी का महासचिव भी है, वो माता लक्ष्मी का अपमान कर रहा है और उसको समाजवादी पार्टी अपनी पार्टी में बरकरार रख रही है।
सरकार, आप मुझे बोलने नहीं दोगे, दिक्कत आपके साथ ये है कि अरे मुझे बोलने तो दो प्रभु, बोलने ही नहीं दोगे, यही तो दिक्कत है। सवाल यही है कि आप चिल्लाने लगे, अरे भाई मुझे तो बोलने दो, आप मुझे पूछते सवाल पूछते हो, बोलने नहीं दोगे तो फिर क्या फायदा सवाल पूछ के।
यह सवाल पूछा जाएगा, बिल्कुल पूछा जाएगा। आप फिर उधर भाग गए, आप मुद्दे पर रहिए ना फिर।
आपने सवाल पूछा, बोलने दो ना। अरे तो 30 सेकंड बोलने दो ना। अरे सवाल पूछ तो लिया प्रभु, 30 सेकंड मुद्दों पे हूं मैं, मुद्दों पे हूं मैं, आप 30 सेकंड तो बोलने दोगे।
अभी आप ही ने ये बात कोई और नहीं लेके आया, आप ही लेके आए कि बीजेपी नफरत की बात कर रही है, फलाने लोग नफरत की बात कर रहे हैं, तो आप तो प्यार की बात करिए।
अरे 30 सेकंड तो बोलने दोगे, 30 सेकंड 20 सेकंड कितना बोलूं आप बता दो। अरे कितना सेकंड बोलूं बताओ ना आप, मुझे बोलने का मौका दो 30 सेकंड।
पूरे सेकंड आप बोल रहे हैं,
मैंने बोला ऐसे ऐसा जो वक्तव्य देता है, अच्छा 30 सेकंड आप, आप चिल्ला रहे हो, मैं बोल कहां रहा हूं, मेरी आवाज नहीं जाने दे रहे आप।
मैं तो आराम से आपसे सवाल पूछ रहा हूं।
30 सेकंड चुप हो जाइए, मैं अपनी बात कह दूं, अगर मेरी बात नहीं समझ में आए तो आप सवाल पूछ लीजिएगा।
हाँ, वो पार्टी में वो वो व्यक्ति वो व्यक्ति जो इतनी घृणित बयान दे रहा है वो आपकी पार्टी में क्यों है?
मैं अब फिर ठीक है, अब मैं बोल लूं, अरे फिर बोलने नहीं दोगे यार।
जी दिया आपको वक्त तीस सेकंड का,
अच्छा मैं बोल लूं, मैंने कहा ऐसे व्यक्ति जो इस तरह का वक्तव्य देते हैं हम उसका समर्थन नहीं करते, ना उसके साथ हैं। लेकिन मैं पूछना चाहता हूं, 112 में जो हमारी मां लक्ष्मी रूपी बेटियां काम कर रही थी, वो सैलरी बढ़ाने के लिए दिवाली के दिन बाहर बैठी रही धरने पे, लगातार इंतजार करते रही कि सरकार उनकी सैलरी बढ़ाएगी, उनका घर का खर्चा चलेगा। वो मेरी लक्ष्मी रूपी बेटियां थी, उनके बारे में सरकार ने क्या फैसले, मैं पूछना चाहता हूं।
ठीक है, ठीक है।
जो पहलवान हमारी लक्ष्मी रूपी बेटियां धरने पर बैठे रही, उसके बारे में सरकार ने क्या किया था?
प्रोफेसर रागी, प्रोफेसर रागी, प्रोफेसर संगीत रागी, लगातार आप बोलते हैं प्रोफेसर संगीत रागी, प्रोफेसर संगीत रागी, आपके पास आपके पचास सेकंड है।
कौन मंत्री उनसे मिलने गया था? कोई नहीं मिलने गया उनसे। ऐसे नहीं चलेगा।
क्या आपको लगता है कि क्योंकि अब उन्होंने तो पल्ला झाड़ लिया है स्वामी प्रसाद मौर्य से, लेकिन चुनाव का मौसम है, क्रिकेट का भी मौसम है, और बहुत पिच की बात हो रही है, इनको तो प्लेइंग इलेवन में भी नहीं छोड़ा कांग्रेस पार्टी ने। लेकिन मैं आपसे सवाल पूछता हूं कि हिट विकेट और रनआउट की जो ये कहानी है, क्या ये वाकई दिख रही है कहीं?
अमित जी, अमित जी मेरी बात जा रही है क्या?
जी आ रही है आपकी आवाज।
हेलो।
जी
हाँ अमित जी, देखिए, कांग्रेस पार्टी पर भारतीय कांग्रेस पार्टी पर प्रधानमंत्री जी ने जो तंज किया है वो मूलतः अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच में जो पिछले पांच साल के दरमियान जो उठापटक चलती रही है उसको लेकर के है कि कांग्रेस एक डिवाइडेड पार्टी के तौर पे काम किया है। वो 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 बेहतर तरीके से जो गवर्नेंस देना चाहिए था नहीं दिया है और एक दूसरे का वो रन आउट करने में लगे रहे हैं। ये एक तंज था। सबसे बड़ी लेकिन आपत्ति की बात है कि भारत माता को लेकर के जो राहुल गांधी जी ने सवाल किया है, उनको यदि सवाल नहीं आता है तो कायदे से वो बंकिम को पढ़ लेना चाहिए। हमारे ऋग्वेद की सूक्ति में हम कहते हैं आ, आ, कहते हैं कि माता भूमि पुत्रो अहम पृथिव्या, माँ हमारी, ये धरती माता हमारी हमारी माँ है और हम सब इसके पुत्र हैं। और कई बार तो हम कहते हैं कि जब हमारे यहाँ तो ये परंपरा थी कि जब हम आ, आ, उठते थे और हम पैर यदि धरती पर रखते थे तो हम अपनी माता से क्षमा मांगते थे। ये हमारे भारत की परंपरा रही है। मैंने बंकिम को इसलिए कहा कि हमको हमारे यहाँ दुनिया में इकलौता भारत है जो अपने नेशन को एक डिवाइन एंटिटी के रूप में ये करता है। जो आनंद मठ में जो आप जिस बंकिम का चरित्र चरित्र चित्रण आप देख रहे हैं वो शक्ति के रूप में हमारे यहाँ किया गया है। और इसलिए जो है महर्षि रमन ने जब कहा कि भारत जो है वो कोई जमीन का टुकड़ा नहीं है, जिसे अटल बिहारी वाजपेयी भी दोहराते थे अक्सर अपने, कि राष्ट्र पुरुष का जीव जीवित जागृत एक राष्ट्र पुरुष है, ये जीवित जागृत एक विराट पुरुष है। तो हमने इस प्रकार की भारत माता की कल्पना की है। चूंकि राहुल गांधी ऐसे बातों से अनभिज्ञ हैं, इसलिए भारतीय जनता पार्टी के हाथों में उन्होंने अच्छा सा औजार दे दिया है। यह एक राजनीतिक औजार है और अपनी अज्ञानता के कारण उन्होंने ऐसा किया है, जिसे भारतीय जनता पार्टी निश्चित तौर पर इसे करेगी।
जी ठीक है, you made your point, you made your point. मैं संजीव झा के पास चलता हूं, आम आदमी पार्टी के।
दूसरी बात दूसरी बात दस सेकंड
अमित जी,
जी मैं आपको आगे मौका दे दूंगा, संजीव झा के
दस सेकंड दस सेकंड में अपनी बात
अमित जी
पास जाता हूं।
खत्म कर रहा हूं।
मेरा चार, अमित
संजीव झा,
दस सेकंड दस
जी अगर वो,
प्रधानमंत्री मोदी ने प्रधानमंत्री मोदी ने भ्रष्टाचार की बात की, उन्होंने बोला
सेकंड अभी।
अमित जी।
कि भ्रष्टाचार के मुद्दे को लेकर सारे विपक्षी दल एक हो जाते हैं। क्या आपको लगता है भ्रष्टाचार का जो मुद्दा है, चाहे वो मध्य प्रदेश का चुनाव हो, चाहे वो राजस्थान का चुनाव हो, चाहे वो पांच राज्यों में का चुनाव हो और चाहे वो राष्ट्रीय चुनाव हो, वहां वो मुद्दा बनेगा और आप उस मामले पे आप कमजोर विकेट पे आ गए हैं, जैसा बीजेपी लगातार आरोप लगाती है।
<laughs> देखिए, प्रधानमंत्री जी को भ्रष्टाचार से कोई लेना देना नहीं है। जैसे हाथी के होते दो दांत, एक खाने को एक दिखाने को, खाने के और दिखाने के और, तो वही भ्रष्टाचार के नाम पर मोदी जी कहते कुछ और करते कुछ हैं। अगर भ्रष्टाचार से बहुत लेना देना उनको होता तो पचहत्तर हजार करोड़ की भ्रष्टाचार की बात जिसकी करते थे वो उनकी पार्टी में आ गया, वो ईमानदार हो गया। और ऐसे आपको ढेरों उदाहरण आपको दे देंगे, शुभेंदु अधिकारी का, एकनाथ शिंदे का, अभी आ, आसाम के मुख्यमंत्री का। तो भ्रष्टाचार से तो उनको रोकते ना। भ्रष्टाचार के बारे में तो उनके अपने गवर्नर ने कहा था कि प्रधानमंत्री की व्यक्ति ने अप्रोच जम्मू जम्मू कश्मीर में किया था। उसी गवर्नर ने कहा था कि गोवा का मुख्यमंत्री सबसे भ्रष्ट है। कर्नाटक के चुनाव में 40 परसेंट कमीशन की सरकार पूरा कर्नाटक कहता रहा और परिणाम भी उसके आ, उसके गुस्से में आया। तो भ्रष्टाचार से उनको कोई लेना देना नहीं है। प्रधानमंत्री जी केवल कहते हैं, हाँ उनकी कोशिश जरूर है कि हम सभी पार्टी को, जो आपने कहा कि कोशिश हम किसी तरह से आम आदमी पार्टी को साबित कर देंगे भ्रष्टाचारी, ये भी तो हमारा काम पूरा हो जाएगा, एक बात। लेकिन दूसरी बात ही टिप्पणी करना चाहूंगा, चूंकि बात राष्ट्र की हो रही थी, बात सनातन धर्म की हो रही थी, मुझे लगता है कि जब बीजेपी के लोग राष्ट्र की बात करते हैं तो मैं इनसे पूछूं कि क्या राष्ट्र की जब बात करते हैं तो आपके दिमाग में 130 करोड़ लोग आता है क्या?
तो जी
क्योंकि अभी आलोक जी ही कह रहे थे कि भारत माता की जय अगर नहीं कहेंगे तो मुसलमान खुश हो जाएंगे। इसका मतलब है कि वो जो 18-20 करोड़ जो पॉपुलेशन है वो आपके डिक्शनरी में नहीं है, फिर आपके डिक्शनरी में दलित नहीं है। तो इसका मतलब है कि अगर भारत मां की परिकल्पना करते हुए अगर आपको 130 करोड़ लोग आपके डिक्शनरी में नहीं है तो फिर भारत मां को टुकड़े टुकड़े कौन करना चाहता है? अखंड भारत की बात अभी कर, कर रहे थे डॉक्टर साहब, अखंड भारत की बात कर रहे थे, तो क्या आ, सावरकर जी का जो 1943 का टू नेशन थ्योरी था, तो बांटने की बात तो वो कर रहे थे, फिर अखंड भारत किस बात का? और आपने अभी स्वामी प्रसाद मौर्य के बारे में उदाहरण पूछा, तो अगर इनको सनातन से बड़ा लेना देना है, मैं आपको एक स्टेटमेंट भाग, भागलपुर के पीरपैती विधानसभा का ललन पासवान इनके बीजेपी के विधायक हैं, उन्होंने कहा कि अगर मां लक्ष्मी को पूजा करने से धन हो जाता तो फिर अब सबसे फिर अमेरिका में पैसा नहीं होता। उन्होंने कहा कि हनुमान जी को पूजा करने से अगर शक्ति मिल जाती तो फिर ये यूरोप की कंट्री शक्तिशाली नहीं होता। तो मेरा ये कहना है कि अगर आपको लेना देना होता तो आप उनको नरेश अग्रवाल जी ने क्या कहा था और इनके ऐसे।
पॉइंट है, पॉइंट है, मैं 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 समय की बड़ी ब्रेकिंग स्टोरी है। बड़ी खबर यह है कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का बहुत बड़ा बयान है कि अगर तेलंगाना में सरकार आई भारतीय जनता पार्टी की तो मुस्लिम आरक्षण को समाप्त कर देंगे, यानी मुस्लिम आरक्षण को खत्म कर देंगे। बहुत बड़ी स्टेटमेंट है अपने आप में। मैं सीधा रुख करता हूं, मेरे साथ भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता डॉक्टर अजय आलोक है, मेरे साथ प्रोफेसर रागी है। प्रोफेसर रागी, इस बयान के एज अ विश्लेषक इस बयान के मायने क्या है? क्योंकि तेलंगाना में थ्री कॉर्नर फाइट है लेकिन बीजेपी तीसरे नंबर की पार्टी है वहां पर।
बात बहुत साफ है कि तेलंगाना में बीआरएस जो पार्टी थी वो मुसलमानों को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए वहां पर आरक्षण देने की बात की थी और आरक्षण दे भी रही थी। भारतीय जनता पार्टी का एक स्टैंड ने एक, एक जो संविधान के अनुसार ये, अनुसार यह स्टैंड लिया है कि, कि धर्म के नाम पर कोई भी आरक्षण नहीं दिया जाएगा। और आपको पता होगा कि हाईकोर्ट ने, कई हाईकोर्ट्स ने धर्म के आधार पर दिए गए आरक्षण को रद्द किया है पहले, क्योंकि ये संविधान सम्मत नहीं है, और इसी अनुसार भारतीय जनता पार्टी ने घोषणा की है। तो इसका मुझे लगता है कि ये हिंदू मतदाताओं पर अच्छा असर करेगा। हिंदू मतदाता जो है वो पोलराइज होकर के भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में काम करेंगे। दूसरी बात मैं कहना चाहता था कि देखिए 123 करोड़ भारतीय जो है भारत माता को मानते हैं न मानते हैं, ये इन पर प्रश्न होता है, क्योंकि यदि मानते वे लोग तो वंदे मातरम का वो विरोध नहीं करते। मैं इस बात का जवाब उनके लिए बोल रहा था जो अभी झा जी ने कहा कि भाई वो सबको भारत माता का हिस्सा मानते हैं क्या? वो बिल्कुल मानते हैं, ये उन पर निर्भर करता है। यदि वो मानते तो भारतीय भारत माता को वंदे मातरम गाने से उनको परहेज नहीं होता।
जी जी जी, you made your point, you made your point.
तीसरा, आम आदमी पार्टी जो है, बस 10 सेकंड, 10 सेकंड, 10 सेकंड सर, 10 सेकंड।
जी जी जी, दस second.
सावरकर ने टू नेशन थियरी नहीं दिया था। सावरकर ने 2 दिन बाद ही 19 तारीख को जाकर के प्रेस स्टेटमेंट जारी करके इस बात का खंडन किया गया था, किया था कि उन्हें मिसकोट करके कहा गया कि वो टू नेशन थियरी के समर्थन करते हैं।
संजीव झा, संजीव झा रिप्लाई, संजीव झा रिप्लाई, संजीव झा तीस सेकंड रिप्लाई, संजीव जी की रिप्लाई मस्ट है।
सावरकर ने हमेशा, सावरकर ने हमेशा अखंड हिंदुस्तान की बात की थी। और एक अंतिम बात, आम आदमी पार्टी ने भ्रष्टाचार के मामले पर अपनी नैतिकता खो दी है।
पॉलिट देखिए रागी जी रा, रागी जी पॉलिटिकल साइंस के प्रोफेसर हैं और वो कह रहे हैं कि सावरकर जी ने टू नेशन मुस्लिम मैं
संजीव झा प्रोफेसर रागी कह रहे हैं कि आम आदमी पार्टी ने भ्रष्टाचार पर अपनी नैतिकता को खो दिया है।
हाँ, ये कोशिश इनकी है। एक बात बताइए, हमारे दो दो नेता अभी जेल में है, तीसरे नेता को भी उन्होंने जेल में डाल दिया। डेढ़ साल डेढ़ साल हो गए जांच करते हुए, क्यों नहीं आर्ग्यूमेंट कराते हैं चार्जशीट पे? कभी आपने देखा कि डेढ़ डेढ़ साल तक आप चार्जशीट ही सबमिट करते जा रहे हो? इसका मतलब आपके पास कुछ नहीं है। आप जेल में इसलिए बंद कर रहे हो क्योंकि आपको घबराहट हो रही है। एक बात समझिए, अभी है ना बड़ा आसान होता है कि हिंदू मुसलमान नफरत भर के देश को बांट दो। आम आम आदमी पार्टी का आने से शिक्षा में बात करनी पड़ रही है। हम गुजरात में चुनाव लड़ रहे थे, प्रधानमंत्री जी को भाई आर्टिफिशियल बना स्कूल बना करके बैठना पड़ा कि हम भी मॉडल स्कूल बना रहे हैं। आम आदमी पार्टी को आने से मोहल्ला क्लिनिक की बातें करनी पड़ रही है, अस्पताल की बातें करनी पड़ रही है, तो जब ये रोजगार की बातें करनी पड़ रही है, भ्रष्टाचार मुक्त व्यवस्था की बातें करनी पड़ रही है, आज सबसे सेफ हेवन अगर भ्रष्टाचारियों के लिए तो भारतीय जनता पार्टी है, क्योंकि कोई भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार करके आ जाए, कोई भी अपराध करके आ जाए, अगर वो भाजपा में आ जाएगा तो उसका कोई जांच नहीं होगी, वहां कोई ईडी नहीं पहुंचेगा, कोई सीबीआई नहीं पहुंचेगा, कोई इन्वेस्टिगेशन एजेंसी नहीं पहुंचेगी।
ठीक जी, डॉक्टर अजय आलोक रिप्लाई।
तो इसका मतलब यह है, देखिए इसका इसका मतलब केवल इतना है कि इनकी कोशिश ये है कि अगर भ्रष्टाचार का, देखिए सत्येंद्र जैन हो या मनीष सिसोदिया जी हो, नाम लीजिए आप, इनके नाम लेने से शिक्षा स्वास्थ्य जुड़ जाता है, तो इनकी
अब मैं बोलूं जरा, अब हो गया एक ही बात तो कितनी बार बोलेंगे। अच्छा सुनिए तो सही।
ठीक ठीक है,
कोशिश है कुछ और जोड़ दे। दिल्ली की जनता बेहतर जानती है और देश भी जानने लगी
अरे शिक्षा स्वास्थ्य की बात, हर चीज में तो
ठीक है डॉक्टर अजय
आपकी करतूत को।
घोटाला करके बैठ गया, शिक्षा स्वास्थ्य जुड़ जाता है।
आलोक,
एक मिनट, छिपकली के लिए कहावत है कि रंग बदलती है तुरंत। ये आम आदमी पार्टी जानते हैं इगुआना से ही बड़ी छिपकली है।
इनके ऐसा तो कोई रंग ही नहीं बदलता है। और एक कहावत है हमारे ऐड में चलता है कि एशियन पेंट लगाइए तो दस साल में रंग नहीं उतरेगा। इनका तो नौवें साल में रंग उतरने लगा। कहते हैं कि डेढ़ साल से चार्जशीट फ़ाइल नहीं की हुई है। गुरुदेव सुप्रीम कोर्ट तक जा चुके हैं, क्यों नहीं जमानत ले लेते हैं? सुप्रीम कोर्ट कहता है मनी ट्रेल मिल गई, सुप्रीम कोर्ट कहता है कि एविडेंस मिल चुका है, इनको रहने दिया जाए और इंटरोगेट कीजिए।
अरे भैया आर्ग्यूमेंट क्यों नहीं करा रहे हो? भाई सुप्रीम कोर्ट यही कह रही है कि ट्रायल शुरू करो, ट्रायल शुरू करा दो।
अब एक मिनट, अब आगे आगे सुनिए, अभी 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 आगे सुनिए ना, बीच में क्यों छटपटाहट हो रही है?
सुप्रीम कोर्ट ने भी यही कहा है कि ट्रायल शुरू कराओ। मैं मानता हूं कानून की थोड़ी कम समझ है, आप डॉक्टर हैं, कानून की कम समझ है, पर समझ लीजिए अपने
एक मिनट, बीच में क्यों छटपटाहट हो रही है? जनता से जाके हम सर्वेक्षण करवाते हैं, आपके जैसी
संजीव जी,
एक्सपर्ट से आप।
अराजक पार्टी कोई होगी जो जनता में जाके सर्वेक्षण करवाएगा कि हम जेल जाएँगे तो जेल से सरकार चलाएँगे और जेल से कैबिनेट चलाएँगे, ये आपके संविधान में आस्था है?
डॉक्टर अजय आलोक आपके बीच में नहीं बोले थे, तीस सेकंड सुन लीजिए उनको।
ऐसा कोई बेशरम पार्टी हुआ है इस पृथ्वी पे, इस दुनिया में?
बिल्कुल चलेगी, क्योंकि यह मैंडेट अरविंद केजरीवाल जनता ने दिया है।
भारत की बात छोड़ दीजिए, जो कहे कि हम जेल में जाके वहाँ से कैबिनेट चलाएँगे और हम जनता से राय मांगेंगे, ऐसी अराजक पार्टी किसी ने देखी है आज तक? भारत नहीं, मैं पूरे विश्व की बात कर रहा हूँ। इतनी बड़ी छिपकिल्ली पार्टी है आप। और दूसरी बात, आप प्रधानमंत्री मोदी जी पर हाँ उंगली
मुझे तीस सेकंड का जवाब देने दीजिएगा।
जी बिल्कुल संजीव संजीव
उठाएँगे, अरे आप हैं कौन यार? 21 साल का करियर, 22 साल का करियर एज अ मुख्यमंत्री, एक प्रधानमंत्री, भ्रष्टाचार का एक दाग तक नहीं लगा, चिपकने की बात तो दूर, और आप उन पर भ्रष्टाचारियों की बात करेंगे।
<laughs> ठीक है, संजीव झा, संजीव झा रिप्लाई, संजीव झा रिप्लाई, संजीव संजीव झा रिप्लाई।
नौवें साल में तीन तीन मंत्री जेल में खुलेआम कहते हैं कि जनता के पास जाएँगे सर्वेक्षण करवाने की जेल से कैबिनेट चलाएँगे।
देखिए देखिए आप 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 गूगल कर लीजिएगा, अमी, अमीश जी आप गूगल कर लीजिएगा, पिछले 178 178 एफआईआर हमारे सभी विधायकों पर कर चुके हैं।
ऐसी अराजक पार्टी कहीं देखी है? इगुआना से भी बदतर हैं आप लोग भाई साहब, इगुआना से भी बदतर हैं। इगुआना, इगुआना तो सुना है नाम ना, सबसे बड़ी छिपकली होती है, उससे भी बदतर हैं आप। ऐसा जहरीले हैं कि किसी को काट लेंगे ना तो एक महीना बाद मरेगा जाके।
कोशिश क्या है इनकी कि पहले एफआईआर करो फिर डराओ। 178 एफआईआर के बाद भी हमारा कोई विधायक नहीं डरा।
दिल्ली, दिल्ली को तो मार दिया आपने।
उस एक सौ अठहत्तर एफआईआर में 142 एफआईआर में कोर्ट ने कहा कि यह बेबुनियाद एफआईआर है।
दिल्ली के प्रदूषण के बारे में कहते हैं कि यूपी से यमुना का पानी आता है, उल्टा यमुना बहाने वाले यहाँ पे ज्ञान की बातें दे रहे हैं मुझे, भ्रष्टाचार की बात है, आम आदमी पार्टी इससे बड़ी
तब हम कह रहे हैं कि आप ये एफआईआर करा रहे हो, फिर चार साल बाद पांच साल साबित ये हो रहा है कि ये सब
Doctor Ajay Alok शांत,
छिपकली कोई
बेबुनियाद है।
डॉक्टर
नहीं है बाय गॉड।
तो
अजय आलोक शांत,
राजनीति की सबसे बड़ी
आपकी कोशिश ये है कि डरा दो।
संजीव झा को तीस सेकंड दे दीजिए ना।
छिपकली है आप लोग,
हम आम देखिए मुश्किल मुश्किल ये है, आल, आलोक जी देखिए, अभी तक भारतीय जनता पार्टी, आप गूगल कर लीजिएगा, आम आदमी पार्टी एकमात्र ऐसी पार्टी होगी जिसके सभी विधायकों पे 178 एफआईआर हो चुकी है।
संजीव झा
उस 178 एफआईआर में 142 एफआईआर में कोर्ट ने कहा कि सब बेबुनियाद है, लेकिन इसमें तीन साल, चार साल, पांच साल, छह साल लग रहा है।
दंगाइयों को शरण देने वाली पार्टी है आप,
हमने इनको यही तो कहा कि आपकी कानून की थोड़ी कम समझ एक्सपर्ट।
दिल्ली दंगे के शरण देने वाली पार्टी है आप,
आज भी सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा? कहा कि भाई आप ट्रायल शुरू करो, छह महीने में ट्रायल कंक्लूड करो। आप पंद्रह महीने से ट्रायल नहीं शुरू कर पा रहे, इसका मतलब है आपके पास कुछ नहीं मिला।
तो बेल क्यों नहीं दे रहा है
एक अठन्नी बता दें कि इतने छापे के बाद एक अठन्नी की कहीं से बरामदगी हुआ हो, तो इसका मतलब है कि आपकी एजेंसी साबित कर रही है।
भाई साहब, बेल क्यों नहीं ले रहे हैं? बेल क्यों रिजेक्ट हो रही है?
भाई दो बार सुप्रीम कोर्ट ने कहा, इन्होंने कहा कि इन्होंने कहा कि सौ करोड़ रुपए पार्टी को मिला, कोर्ट ने कहा कि कोई सबूत नहीं इसका।
ईडी के पास क्यों नहीं गए थे जवाब देने? भाग क्यों गए?
फिर कहा कि दो करोड़ मनीष सिसोदिया ने लिया, कहा कोई सबूत नहीं है इनका।
ईडी के पास क्यों नहीं गए जवाब देने केजरीवाल?
तो इसका मतलब यह है कि अगर ये ट्रायल शुरू कर देंगे तो अपने आप बातें खत्म हो जाएगी।
भाई केजरीवाल ईडी के पास क्यों नहीं गए जवाब देने?
सुप्रीम कोर्ट ने कहा भी है कि ट्रायल में केस आपका नहीं टिकेगा, लेकिन आप साजिशें कर लो, जेल भेज दो, यार आपकी जेल से कौन डरता है?
ईडी के पास जवाब देने क्यों नहीं गए? कब तक भागेंगे?
इस देश में अंग्रेजों का बड़ा अहंकार था, लोगों को जेल भेजा, अंग्रेज को भागना
अमीश, ईडी के सवाल के जवाब देने के
ठीक है, एक एक
पड़ा।
बजाय जनता में ये सर्वेक्षण
एक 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 करके, एक, अजय
सत्ता के अहंकार को इस
करवा रहे हैं कि हम जेल से सरकार
आलोक, एक एक करके,
देश के लोग
चलाएँगे।
एक एक करके, एक एक करके, एक एक करके।
बर्दाश्त नहीं करेंगे।
अजय आलोक, अजय आलोक, मैं एक दूसरे विषय पर आता हूं।
सत, सत, सत्ता के अहंकार को अजय आलोक,
प्रधानमंत्री मोदी ने, प्रधानमंत्री ने मोदी ने बोला कि एक ऐसा झगड़ा है, रन बनाना तो दूर, कांग्रेस के लोग एक दूसरे को रन आउट कर रहे हैं। कांग्रेस की सरकार पिछले पांच साल में एक दूसरे को रन आउट करती रही, यानी सचिन पायलट गहलोत जी को रन आउट करते रहे, गहलोत जी पायलट जी को रन आउट करते रहे। लेकिन क्या आपको लगता है कि विपक्षी दल कि विपक्षी दलों में क्या हो रहा है उसका बीजेपी बीजेपी को उसमें इंटरेस्ट है? गुटबाजी तो आपके यहां पर भी है
भाई। इंटरेस्ट नहीं है जनता को सच्चाई, एक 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 विपक्षी दल के नाते जनता को सच्चाई बताना हमारा कर्तव्य है। क्या ये सही नहीं है कि सचिन पायलट ने दो बार टेक ऑफ करने की कोशिश की और क्रैश लैंडिंग गहलोत ने करवा दिया? क्या ये सही नहीं है कि सचिन पायलट को देशद्रोही कहा गहलोत ने? तो एक दूसरे को रन आउट किसने करवा रहा है? क्या ये सही नहीं है कि एक मुख्यमंत्री ने अपने उप मुख्यमंत्री पर देशद्रोह का मुकदमा किया? तो अगर प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि एक दूसरे को रन आउट कर रहे हैं तो भैया क्या गलत है? देशद्रोही होने के बाद भी सचिन पायलट उनकी कैबिनेट में रहते हैं, देशद्रोही होने के बाद भी वो लोग दोनों साथ में चुनाव लड़ रहे हैं।
अमीर जी,
गजब प्रेम है भैया, ऐसा प्रेम देखा है आपने कहीं?
जी।
तो ऐसी सरकार जिसमें आपस में कोई सामंजस्य नहीं है, एक दूसरे को गिराने पे लगे हुए तो रन आउट, हिट विकेट, सारे क्रिकेट के जुमले और विश्लेषण तो इन्हीं पे प्रयोग हो जाते हैं।
अमीर जी मैं बोल लूँ कुछ? अमीर जी,
अनुराग भदौरिया, आप हिट विकेट हो रहे हैं या
मैं तो कह रहा हूं ये तीनों इंडिया अलायंस को देखिए ना, एक दूसरे को रन आउट
अमीर जी, आ, आ,
रिटायर्ड हर्ट है?
और हिट विकेट करते रहते हैं।
अनुराग भदौरिया, आपको रिटायर्ड हर्ट कर
इनका
ये तो गेम में ही
दिया कांग्रेस ने
सुनिए,
नहीं है,
या हिट विकेट है आप?
इनके देखिए बीजेपी के साथ दिक्कत पता है क्या है कि दूसरे का रनआउट तो देख रहे हैं कि बॉल जा रही है, एक मिनट रुक जाओ मैं बोल लूं, दूसरे का रनआउट तो देख रहे हैं बॉल जा रही है और प्लेयर दौड़ रहा है, रनआउट हो जा रहा है।
ये गेम में ही नहीं है, ये थर्ड मैन पवेलियन पे बैठा हुआ है।
इनके यहाँ पता है क्या है,
अरे क्यों बोल रहे हो, जितना
डॉक्टर अजय आलोक
वो जो प्लेयर
बोलोगे उतनी भत पिटेगी।
शांत,
बॉल लिए खड़ा ही रहता है चुपके से, वसुंधरा राजे, और सुन लो यार बोलने दो, बीच में बोलोगे अब वो यहाँ बस, अरे यार भाई ये
अरे क्यों बोल रहे हैं, जितना बोलेंगे उतना भत पिटेगा। महंगाई महंगाई बोल रहे थे, डब्ल्यूपीआई पता
अरे एक डॉक्टर
क्या दिक्कत है
ही नहीं है,
अजय
भाई, आप बीच में
सबसे
आलोक, आप ऐसे नहीं थे,
बोलोगे यार मुझे बोलने
निम्नतर स्तर पे
आप बीच बीच में
दो।
माइनस में महंगाई।
बोल रहे हैं, मेरी रिक्वेस्ट को मानिए। अनुराग, मेक योर पॉइंट.
अरे यार क्या माल बात है। मैंने कहा इन, इनके यहाँ दिक्कत यह है कि अरे भाई बोलने दो यार, ये क्या बात है।
मुझे हंसी आ रही है, इसमें मजा ले रहा हूं। भदौरिया के ऊपर बोलना मजाक बात है क्या?
मैंने कहा इनके यहाँ दिक्कत यह है कि प्लेयर दौड़ रहे हैं तो रन आउट, अरे भाई क्या यार ये क्या बात है भाई, बोलने दो ना भाई। इनके यहाँ प्लेयर दौड़ रहे हैं तो पता चलती है बॉल आ रही है तो कांग्रेस का पता चलता है रन आउट होगा, और बीजेपी का रन आउट पता कैसे होता है, वसुंधरा जी बॉल छुपाए खड़े रहती है और जैसे ही प्लेयर आता है टक से बॉल मार देती है, उन्हें पता ही नहीं चलता है तो रन आउट हो गए बीजेपी। अरे आपके यहाँ तो बॉल वो छुपाए बैठी रहती है, खट से बॉल मार देती है विकेट में और आप रन आउट हो जाते हैं, आपको पता ही नहीं चलता।
अरे राजस्थान जाओ, देख के आओ, घूम के आइए भदौरिया जी।
दूसरे का रन आउट देखते हो और अपना रन आउट हो जा रहे हो अपनी ही टीम से।
राजस्थान गए नहीं है, यूपी में बैठ के कमेंट्री कर रहे हैं।
आप बताइए, आप बताइए कि आप वसुंधरा राजे जी को सीएम कैंडिडेट डिक्लेयर कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं?
राजस्थान जाइए, राहुल भैया की मदद कीजिए,
आप बताइए, आप छत्तीसगढ़ में आपने रमन सिंह को नहीं डिक्लेयर
इससे आपका क्या लेना देना अनुराग जी?
राहुल भैया की मदद कीजिए,
किया, इसलिए लेना देना है, इसलिए लेना देना है कि हम ये चाहते हैं कि समाज के अंदर में कम से कम समाज के मुद्दों पे चर्चा हो,
राहुल भैया की मदद कीजिए जाके राजस्थान में। सनातन को खत्म करने में थोड़ी मदद कीजिए। तो
ठीक है अनुराग, एक
रन
दीपू रमन भट्ट को
सेकेंड,
आउट, हिट विकेट,
लेके जाइए वहां पे,
डॉक्टर अजय आलोक वेट करिए अपने टर्न के लिए।
ये वो। अरे भाई आलोक जी क्या दिक्कत, इतना बोलते हो बीच में यार, किसी को बोलने ही नहीं दोगे तो क्या मतलब है।
स्वामी प्रसाद मौर्य को लेके जाइए।
मैं तो आपके बीच में जरा सा नहीं बोला था, आप क्यों डिस्टर्ब कर रहे हो? मैं सही बात बोलने जाता हूं, आप डिस्टर्ब करके उसको क्यों अटकाना चाहते हो?
अरे बोलने के लिए कुछ होना चाहिए ना,
आपसे पूछ लूंगा श्याम, अभी आपके विधायक ने क्या कहा, आपके विधायक ने क्या कहा, हरदोई के विधायक ने क्या बोला देवी देवताओं के लिए, क्या बोला देवी देवताओं के लिए, क्रिकेट में देवी देवताओं के लिए क्या बोला?
बोलने के लिए कुछ होना चाहिए ना, बोलने के लिए कुछ होना चाहिए ना, बोलने के लिए कुछ होना चाहिए ना अनुराग जी, अनुराग जी कुछ बोलने के लिए कुछ होना चाहिए ना।
बोलूं मैं, मैं आपकी तरह धर्म की राजनीति नहीं करता। बीजेपी के विधायक हरदोई से क्या बोला उन्होंने, क्रिकेट क्या बोला उन्होंने, आपने आपने बोला अभी, लेकिन हम धर्म की राजनीति नहीं करना चाहते।
शफीकुर रहमान भट्ट को लेके जाके कीर्तन करवाइए, तब मानेंगे।
आपके विधायक ने जो देवी देवताओं के लिए बोला, मैं उसको कोट नहीं करना चाहता, क्योंकि वो मेरा मुद्दा नहीं है।
शफीकुर रहमान को ले जाके कीर्तन करवाइए, स्वामी प्रसाद मौर्य से भजन गवाइए, तब मानूँगा आपकी बात।
मेरा मुद्दा ये नहीं है कि वो मानी उसके लिए ऊपर वाला देख
अच्छा, एक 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 करके, एक एक करके।
आपका मुद्दा क्या है?
रहा है जो गलत बोलेगा। क्या बोल रहे हो यार, बोलना नहीं देते।
आपके पास कोई मुद्दा ही
मेरा मुद्दा सुन
डॉक्टर
नहीं है, आपका मुद्दा
तो अरे
अजय आलोक, डॉक्टर
ये है।
क्यों बीच में बोल रहे हो, क्यों परेशान हो, क्यों बौखला गए,
अजय आलोक, अच्छा मेरा मेरा
आपका मुद्दा ये है कि
मानसिक
निवेदन है,
आपके पास कोई मुद्दा नहीं है।
संतुलन खो गए क्या भाई?
एक एक करके बोले, दूसरे का ऑडियो मत खोलिए।
बोलने क्यों नहीं दे रहे हो भाई?
डॉक्टर अजय आलोक, मैं आपको 20 सेकंड दे रहा हूं।
अरे बोलने तो दो भाई।
वो कह रहे हैं कि उनका रन आउट तो पता लग जाता है, आपका रन आउट तो पता नहीं लगता, बॉल दबा के चले जाते हैं लोग।
मैंने कहा,
जवाब।
देखिए आप एक देखिए आप एक ऐसे प्लेयर से बात कर रहे हैं जो दोनों में से किसी टीम में अभी नहीं है और पवेलियन में भी नहीं है, वो स्टेडियम के बाहर से मैच देख रहा है, कमेंट्री कर रहा है, तो इसलिए इनका तो कोई महत्व ही नहीं है, ना तीन में है ना तेरह में है समाजवादी पार्टी। एक पैसे धेले भर की औकात नहीं, राजनीति का फालतू का ज्ञान वर्षा कर रहे हैं। महँगाई का एबीसीडी नहीं पता है, महँगाई पे बोलने लगते हैं फालतू में। जहां तक रही कांग्रेस पार्टी और समाजवादी पार्टी, चाहे आम आदमी पार्टी, सनातन को खत्म करने की कोशिश मत कीजिए। भारत माता की जय पे मेरे सवाल का, और भारत माता एक अनपार्लियामेंट्री शब्द है, तीनों में से किसी ने जवाब नहीं दिया अमित जी, आप देख लीजिए, तीनों में से किसी ने जवाब नहीं दिया।
ठीक है, ठीक है, ओके ओके, अनुराग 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 20 सेकंड। अब अब डॉक्टर अजय आलोक का ऑडियो डाउन करिए। अजय, अनुराग भदौरिया, डॉक्टर अनुराग भदौरिया।
देखिए मैंने मैंने इनसे बोला, मैंने इनसे बोला, मैं मैंने इनसे क्या बोला कि मैं धर्म की राजनीति नहीं करता। इनके एक विधायक ने भी क्या बोला, जो हरदोई से विधायक है, फिर उनको डिलीट करना देवी देवताओं के लिए, अगर देवी देवताओं होते तो क्रिकेट जीत जाते, इतनी पूजा हुई, उन्होंने बोला ना। लेकिन हम उस पर नहीं बोलना चाहते, क्योंकि वो वो उस पर क्यों बात करनी, बात करनी है मुद्दों पे। हम धर्म की, धर्म मेरा आस्था का विषय है, राजनीतिक विषय नहीं है।
अच्छा, ये तो बता दीजिए, कांग्रेस ने आपको रिटायर हर्ट करा है क्या?
भारतीय जनता पार्टी धर्म को राजनीतिक विषय बनाना चाहती है, चिंता की बात। देखिए, कांग्रेस ने, कांग्रेस क्या रिटायर्ड हर्ट करेगी? कांग्रेस मध्य प्रदेश में चूंकि समाजवादी पार्टी से, समाजवादी पार्टी ने सीटें मांगी, कांग्रेस सीट देने को तैयार नहीं थी। समाजवादी पार्टी की अपनी मजबूती वहां पे, समाजवादी पार्टी वहां पर भारतीय जनता पार्टी को हरा के 20 सीटें जीतनी जा रही है। 20 सीटें समाजवादी पार्टी डंके की चोट पे मध्य प्रदेश में जीत रही है, क्योंकि समाजवादी पार्टी का अपना जनाधार है।
चलिए चलिए देखते हैं कौन जीत रहा है।
इसलिए हमने कहा।
लेकिन वक्त है एक ब्रेक का, टक्कर में रुकेंगे एक ब्रेक के लिए, लेकिन ब्रेक के उस पार बड़ी खबर के साथ वापस लौट रहे हैं। आप देखते रहिए CNBC Awaaz पे टक्कर का Monday edition. Welcome back viewers, आप देख रहे हैं CNBC Awaaz पे टक्कर का मंडे एडिशन। लेकिन अब बात होगी सत्य और तथ्य की। भारत क्रिकेट वर्ल्ड कप के फाइनल में हार गया, पूरा देश इस हार से निराश है, आप भी निराश होंगे, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो इस हार में भी थोड़ा खुश है, यानी वो सैडिस्टिक प्लेजर लेने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। सैडिस्टिक प्लेजर का मतलब ऐसे लोगों से है जो किसी की तकलीफ से आनंद लेते हैं। भारत के हारते ही सोशल मीडिया पर विघ्न संतोषियों की बाढ़ सी आ गई। ये लोग भारत की हार को प्रधानमंत्री मोदी की हार की तरह देख रहे थे, क्योंकि पीएम मोदी स्टेडियम में मौजूद थे। सुनने में ये बच्चों जैसी और इमेच्योर बात लगेगी, लेकिन बड़ा दुख होता है कि देश के बड़े-बड़े नेता सिर्फ इसलिए सैडिस्टिक प्लेजर ले रहे हैं क्योंकि मोदी से उनकी पॉलिटिकल राइवलरी है और मोदी को वो हरा नहीं पा रहे हैं। अभी आप दो वीडियो देख रहे हैं, सैडिस्टिक प्लेजर लेने वाले लोगों को ये दोनों तस्वीरें आज जरूर देखनी चाहिए, हर देशवासी को देखनी चाहिए। पहली तस्वीर इसरो के पूर्व चीफ के सिवान की है, जो चंद्रयान टू मिशन के फेल होने पर हताश निराश थे, उनके आँसू छलक गए। तब प्रधानमंत्री मोदी ने परिवार के बड़े होने के नाते सिवान को, के सिवान को गले से लगाकर हिम्मत बांधी और भविष्य में कोशिश करते रहने की एक बड़ी प्रेरणा दी। दूसरी तस्वीर भारत के उन क्रिकेट खिलाड़ियों की है जो 45 दिनों से दुनिया भर में भारत का डंका बजाए हुए थे, लेकिन 46वें दिन फाइनल में हार गए। एक दिन उनका नहीं था। जाहिर है इन, इन खिलाड़ियों के भी दिल भी टूटे होंगे, उनकी आँखें भी छलकी होंगी, मायूस हुए होंगे। तब एक बार फिर प्रधानमंत्री मोदी भारत के ड्रेसिंग रूम में, क्रिकेट टीम के ड्रेसिंग रूम में पहुँचे और सभी को गले लगाकर हौसला दिया, जो एक नेता का काम होता है, एक लीडर का काम होता है। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ पॉलिटिकल स्कोर करने की कोशिश करने वाले क्या इन इमोशंस को समझ पाएँगे कभी? शायद कभी नहीं। ऐसे वक्त में पूरा परिवार एक साथ खड़ा होता है, दुख में अपना फायदा नहीं देखता। व्यूअर्स, एक सच्चे लीडर की क्या पहचान होती है? एक सच्चा लीडर वो है जो खुशी से ज्यादा दुख की घड़ी में मजबूती के साथ खड़ा रहे, जो ये कहे कि घबराओ मत, उठो और अगली बार के लिए और मजबूती के साथ तैयारी करो। सत्य और तथ्य यह है कि हार और जीत से ज्यादा जी जान से लड़ने वालों को इतिहास हमेशा याद रखता है। और अगर किसी एक व्यक्ति को हार और जीत के लिए जिम्मेदार कहा जा रहा है तो फिर हमारे यहाँ ऐसे भी कुछ नेता हैं जिनकी राजनीति में सक्रिय होते ही उनकी पार्टी अर्श से फर्श पे आ गई। ऐसे में उन्हें क्या कहा जाएगा? लेकिन इस सच्चाई को भूलकर कुछ नेतागण पब्लिसिटी के लिए, ट्वीट्स और रीट्वीट्स के लिए ये नेगेटिव कैंपेन चला रहे हैं। इसलिए मैं कहता हूँ कि जब बात देश हित की हो तो वहाँ राजनीति की घुसपैठ नहीं करानी चाहिए, खेल को खेल ही रहने देना चाहिए, इसे राजनीति का अखाड़ा ना बनाएँ। और जिसे सियासत करनी है वो सियासी पिच पर जाकर मुकाबला करे। पाँच राज्यों में चुनाव चल रहा है और देश के नेता ने देश की भावना को आगे रखा है। आज सिर्फ नरेंद्र मोदी नहीं, हर देश का सच्चा नागरिक, याद रखिए, हर देश का सच्चा नागरिक इन क्रिकेट खिलाड़ियों के साथ है। तो फिलहाल CNBC Awaaz की टक्कर के आज के एडिशन को यहीं समाप्त करते हैं। उम्मीद है आपको कार्यक्रम पसंद आएगा। नमस्कार।